डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 5th Semester यानी कि B.A पंचम सेमेस्टर के हिंदी के सेकेंड यानी कि द्वितीय प्रश्न पत्र के most important question and answer के बारे में। तो वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, तो कंप्लीट वीडियो देखेंगे तो आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करेंगे और आपके समस्त महत्वपूर्ण प्रश्न और उसके उत्तर प्रस्तुत करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है वो ये है कि निराला का संक्षिप्त परिचय दीजिए, यानी कि ध्यान सुनेंगे, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी इनका पूरा नाम है, ठीक है। तो इनका आप लोगों का परिचय लिखना है, तो चलिए जानते हैं। उत्तर लिखेंगे कि डॉक्टर रामविलास शर्मा ने कहा है, या फिर डॉक्टर रामविलास शर्मा के अनुसार निराला जी का जो जन्म है माघ शुक्ल ग्यारह संवत 1955 यानी कि उनतीस फरवरी अठारह सौ निन्यानबे को राम सहाय तिवारी के घर में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का जन्म हुआ था, ये कहते हैं डॉक्टर रामविलास शर्मा जी, ठीक है। और अगला पॉइंट इसी में ध्यान सुनेंगे, सै ठीक है, सैष्ठवादी आलोचक आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी ने कहा है कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का जो जन्म है, एक मिनट, हाँ जन्म नहीं, सॉरी सॉरी, नंद दुलारे वाजपेयी के अनुसार सन 1911 में निराला जी का विवाह जो है वो रायबरेली जिले के डलमऊ नामक स्थान के निवासी श्री रामदयाल दुबे की पुत्री मनोहरा देवी से संपन्न हुआ था, ठीक है। तो रामविलास शर्मा जी इनके जन्म के बारे में बताते हैं और आचार्य आनंद दुलारे वाजपेयी इनके विवाह के बारे में बताते हैं। तो इनका विवाह बताया जा रहा है कि 1911 में हुआ था, वो भी डलमऊ नामक स्थान पर एक रामदयाल दुबे जी का परिवार था और रामदयाल जी की पुत्री जिनका नाम था मनोहर, ठीक है, मनोहरा देवी, उन्हीं से इनका विवाह हुआ था सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का, ठीक है। और फिर उसके बाद निराला जी को पुत्री हुई, ठीक है, और निराला जी की जो पुत्री थी उनका नाम सरोज था और सरोज का विवाह 1930 ईस्वी में शिवशेखर द्विवेदी के साथ निराला जी ने किया था, अपनी पुत्री का विवाह, ठीक है। लंबी बीमारी के बाद सन 1935 में सरोज की मृत्यु हो गई, यानी कि निराला जी की पुत्री की मृत्यु हो गई और निराला जी का देहावसान बाद में हो गया, जो कि पंद्रह अक्टूबर 1961 को रविवार को चित्रकार कमला शंकर के दारागंज इलाहाबाद वाले मकान में प्रातः नौ बजकर तेईस मिनट पर इनका देहावसान हुआ था। तो इस तरह बेसिक परिचय लिख देंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं उनके बारे में लिख दीजिएगा, ठीक है, जो कि मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ, ठीक है। इनकी प्रमुख रचनाएं निराला जी की। तो निराला जी की रचनाओं में राष्ट्रीयता का स्वर मुखरित था, यानी कि राष्ट्र को हित में देखते हुए, राष्ट्र को ध्यान में रखते हुए ही रचनाएं रचते थे। जितनी भी रचनाएं थी ज़्यादातर इनकी वो राष्ट्र हित में थी, देश के प्रति थी, ठीक है।
तो उसके इसका उत्तर लिखेंगे कि निराला जी ऐसे कवि कलाकार हैं जिनका जीवन किसी वाद की सीमा में अवरुद्ध नहीं होता। वे कबीर की तरह क्रांतिकारी और कक्कड़ कवि हैं। दोनों रचनाकारों में यदि कोई अंतर है तो यह है कि कबीर संत पहले और कवि बाद में हैं और निराला जी कवि पहले हैं, संत बाद में हैं, ठीक है। कविवर निराला बहुमुखी प्रतिभा के धनी साहित्यकार थे। इनको रचनाओं, इनकी रचनाओं में राष्ट्रीयता और देश प्रेम की अजस्र सरिता प्रभावित होती। मतलब कि जो भी रचनाएँ रखते थे उसमें देश के प्रति प्रेम होता था, देश को आ, मतलब कि देश को अपने ध्यान में रखते हुए रचनाएँ रच, रचते थे ताकि वो देश हित साबित हो, देश के लिए हो, ओके। और देश की सांस्कृतिक जो है उसका पतन ना हो, ठीक है। और देश के सांस्कृतिक पतन की ओर निराला जी की अत्यंत ओजपूर्ण भाषा में संकेत ठीक है, संकेतित किया, यानी कि जो हमारे देश का कल्चर है, रीति रिवाज है, उसका पतन ना हो, समाप्त ना हो, इसलिए वो उस चीज़ से हमेशा लड़ते रहे कि किसी भी प्रकार से हमारा जो कल्चर है वो बना रहना चाहिए, उस पर कोई भी समस्या नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए बताया गया है हमेशा अपने कल्चर का अत्यंत वो ओजपूर्ण भाषा में संकेत करते रहते थे। उनका मानना है कि देश के भाग्याकाश को विदेशी सत्ता के राहु ने अपना ग्रास बना लिया, अतः उसे उस पाप ग्रह से मुक्त कराकर उसकी खोई हुई अस्मिता को वापस लाना है। इसके लिए अपेक्षित त्याग तप बलिदान देने के लिए सुसुप्त भारतीय जनमानस को बार बार प्रबोधित करते थे निराला जी, ठीक है। और देश प्रेम और राष्ट्रीय उद्बोधन की उनकी अपनी शैली है जो उनके आरंभिक काव्य जीवन से ही मुखरित होने लगी थी, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इनकी जो रचनाएँ थी वो किस प्रकार की थी और इनकी कुछ प्रमुख रचनाओं के बारे में यहाँ पर लिखा गया, आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और उन्होंने एक देश के लिए अपना जी जान लगा दिया, ठीक है। तो इस तरह इसका परिचय लिखेंगे। उसके बाद अगले जो प्रमुख कवि हैं उनका नाम है जयशंकर प्रसाद जी। जयशंकर प्रसाद जी भी राष्ट्रीय भावना के कवि थे। इन्होंने भी बहुत सारी जो रचनाएँ रची हैं वो देश को देखते हुए देश प्रेम, देशभक्ति के प्रति रचनाएँ रची हैं। तो उत्तर लिखेंगे, जयशंकर प्रसाद जी की रचनाओं में राष्ट्रीय भावना का स्वर मुखरित है, प्राथमिकता यही है। उनकी कृतियाँ यानी कि उनकी जो रचनाएँ हैं उसमें देश प्रेम की भावना से ओत प्रोत हैं। उनमें भारतीय संस्कृति के प्रति अतुल अनुराग है। जयशंकर प्रसाद में देश प्रेम एवं जातीय गौरव के प्रति आस्थाएँ कूट कूट कर भरी पड़ी हैं। अपने भारत देश पर सर्वस्व न्यौछावर कर देने की उनकी भावना का एक उदाहरण दर्शनीय है। मतलब कि वो अपना जान, अपनी जितनी भी मतलब कि उनके पास पावर है, जिस भी माध्यम से देश को वो आ, आगे ले जाना चाहें या फिर देश को गौरवान, गौरवान्वित के लिए वो हमेशा आगे रहते थे, ठीक है। तो यहाँ पर एक पंक्ति लिखी गई है, लिखे, देखिए, सुनिए। जिए जो सदा उसी के लिए यही अभिमान रहे, यही हर्ष, निछावर कर दें हम सर्वस्व हमारा प्यार भारतवर्ष, ठीक है। तो मतलब कि अपने आप को, अपने पूरे जितने भी उनके पास शरीर में अंग है या फिर उनके जितने भी भाषाएँ हैं या फिर उनके अंदर जितनी भी क्वालिटी हैं, वो भारत के लिए बलिदान है, भारत के लिए न्यौछावर है, ठीक है। तो इस प्रकार के कवि थे, ओके। के बाद अगला क्वेश्चन है भारतेंदु हरिश्चंद्र का जीवन परिचय। तो जान लीजिए इनका जीवन परिचय भी। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र चंद्र जी सुधी पत्रकार, कवि, नाटककार हैं, ठीक है। पत्रकार भी थे, नाटककार भी थे, निबंधकार भी थे एवं आलोचक भी थे, ठीक है। इन सभी के लिए प्रसिद्ध थे। अपने कम समय में यानी कि अल्प जीवन में उन्होंने साहित्य के क्षेत्र में इतना महत्वपूर्ण कार्य किया कि उनका युग भारतेंदु युग के नाम से पुकारा जाता है। आज आप लोग जो भारतेंदु युग जानते हैं वो इन्हीं के नाम से इनका नाम, मतलब कि इन्हीं के नाम से भारतेंदु युग पड़ा है, तो इनके नाम से पुकारा जाता है। वास्तव में वे हिंदी साहित्य गगन के इंदु ही थे। आज भी हिंदी साहित्य का यह इंदु अपने दिव्य आलोक से हिंदी साहित्य लोक को दीप्तिमान कर रहा है। भारतीय हरिश्चंद्र जी का जो जन्म है काशी में हुआ था। संवत की बात करें तो 1907 में, और सन की बात करें तो 1850 में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता का नाम गोपाल चंद्र गिरधर दास था। पारिवारिक दायित्व के बोझ के कारण ये विधिवत शिक्षा प्राप्त नहीं कर सके, मतलब कि परिवार की कंडीशन इतनी अच्छी नहीं थी, फाइनेंशियल रूप से इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे कि इनकी जो पढ़ाई वो अच्छे तरीके से अच्छे कॉलेज में हो सके, ठीक है। तथापि इन्होंने हिंदी, बांग्ला, संस्कृत एवं मराठी भाषा का ज्ञान घर पर ही प्राप्त कर लिया। मतलब कि अधिक इनको विधिवत तरीके से शिक्षा नहीं मिल पाई, अच्छा कॉलेज नहीं मिल सका, रुपये पैसे ना होने के कारण, फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग ना होने के कारण, तो इन्होंने वचन लिया, इन्होंने अपने अंदर एक मोटिवेशन लाया और घर पे हिंदी, बांग्ला, संस्कृत एवं मराठी भाषा का ज्ञान प्राप्त कर लिया, ठीक है। और भारतेंदु हरिश्चंद्र की माता इन्हें पाँच वर्ष की उम्र में ही छोड़कर चल बसी थी, मतलब कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी पाँच ही वर्ष के थे तब इनकी माता का देहावसान हो गया था। तत्पश्चात इनके पिता को भी मृत्यु हो गई, यानी कुछ दिन के बाद इनके पिता की भी मृत्यु हो गई। अब इनके पिता की मृत्यु हुई, इनकी अवस्था मात्र दस वर्ष थी। चौंतीस वर्ष चार मास की अल्प अवस्था में संवत 1941 में और सन अट्ठारह सौ पचासी पचासी में इनका भी देहावसान हो गया। तो इस प्रकार बेसिक परिचय और जीवन परिचय भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का लिखेंगे। इनकी काव्य कृतियाँ, इनकी रचनाएँ, वो भी आपको प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है, जीवन परिचय के साथ साथ। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, छायावादी काव्य की प्रमुख विशेषताएं, ये भी कई बार आ चुका है तो सुन लीजिए। छायावादी काव्य की प्रमुख विशेषताएं कुछ हैं, जैसे कि व्यक्त प्रधानता है, ये विशेषता है, श्रृंगार प्रियता है, प्रकृति प्रेम है, कल्पनाधिक्य है, विरह और अवसाद की प्रधानता है और नवभाषा शैली है, ठीक है। और छायावादी युग के कुछ प्रमुख कवि हैं प्रसाद जी हैं, यानी जयशंकर प्रसाद जी और सुमित्रा नंदन पंत जी हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं, महादेवी वर्मा जी हैं, मैथिली शरण गुप्त जी हैं, माखनलाल चतुर्वेदी जी हैं और बालकृष्ण शर्मा जी हैं। ठीक है, नवीन इस कविता को आधुनिक काल की सर्वोच्च कविता तक कहा गया है। इसका महत्व बताते हुए डॉक्टर नागेंद्र ने कहा कि इसने कामायनी का समृद्ध रूपक पल्लव और युगांत की कला, नीरज के अश्रु भले गीले गीत, परिमल और अनामिका की अंबर चुंबी उड़ान दी है। उस कविता का गौरव अच्छे है। उत्तरार्ध में आकर इसी के अंतर्गत स्वच्छतावादी काव्य भी रचा गया है, जिसमें छायावादी तत्व ही अपनी अति की सीमा तक पहुँच गए थे। हमारा तात्पर्य व्यक्तित्व कुंठा, अश्लील श्रृंगार, चरम निराशा और पलायन प्रवृत्ति आदि से है। नरेंद्र शर्मा, अंचल बच्चन, नीरज आदि की प्रारंभिक रचनाएँ इसी खेमे का प्रतिनिधित्व करती हैं। कहने का मतलब इनकी जो प्रमुख रचना जयशंकर प्रसाद जी की है कामायनी का, इसमें थोड़ा वर्णन किया गया, उसी के बारे में बताया गया है। लेकिन इस क्वेश्चन से साबित ये होता है कि छायावाद की प्रमुख विशेषताएँ आपको जानी, जानकारी हुई, प्लस छायावादी के प्रमुख कवि कौन कौन से। तो आपने विशेषताओं में जाना कि व्यक्ति प्रधानता थी, श्रृंगार प्रियता थी, प्रकृति प्रेम था, विरह और अवसाद था, ठीक है। और जो कवि थे वो पंत जी, निराला जी, महादेवी वर्मा जी थे, ठीक है। मेन ये आपको ध्यान रखना बस। उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी के बारे में जान लेते हैं, इनका भी जीवन परिचय आप लोगों को प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। तो राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के प्रचारक से लेकर प्रधानमंत्री तक का सफर करने वाले युग पुरुष अटल बिहारी वाजपेयी का जो जन्म है मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले में मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ था। अटल जी के सात भाई बहन थे, यानी सात भाई बहन थे टोटल मिला के। इनके पिता कृष्ण बिहारी, कृष्णा बिहारी स्कूल अध्यापक व कवि थे। उनकी माता का नाम कृष्णा देवी था, जो गृहिणी थी। सरस्वती विद्या मंदिर में प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद लक्ष्मी लक्ष्मीबाई कॉलेज में स्नातक की शिक्षा ग्रहण करने के बाद उन्होंने कानपुर के डीएवी कॉलेज में अर्थशास्त्र विषय में स्नातक की उपाधि प्राप्त की अटल बिहारी वाजपेयी जी ने। उन्होंने लखनऊ के लॉ कॉलेज में आगे पढ़ने के लिए आवेदन भी दिया, लेकिन फिर उनका पढ़ाई में मन नहीं लगा और वो वे आर एस एस द्वारा प्रकाशित पत्रिका में संपादक का काम करने लगे। लंबे समय तक वे राष्ट्रधर्म, ठीक है, पांचजन्य और वीर अर्जुन जैसी जैसे राष्ट्रीय भावना से ओत प्रोत उनके पत्र पत्रिकाओं के संपादन में संलग्न रहे। अटल जी को एक बहुत अच्छे पत्रकार, राजनेता व कवि के रूप में जाना जाता है, ठीक है। वे आजीवन अविवाहित रहे, मतलब कि शादी नहीं उनकी। अटल बिहारी जी की साहित्यिक प्रकृति के थे, मतलब साहित्य मतलब रचनाओं के प्रति उनका ज़्यादा इंटरेस्ट था, रचनाएं रचते थे, ठीक है, जिससे वह तीनों भाषाओं के प्रति आकृष्ट हुए। कॉलेज जीवन में ही उन्होंने राजनीतिक गतिविधियाँ में हिस्सा लेना शुरू कर दिया था। शुरुआत में वो छात्र संगठन से जुड़े नारायण राव ने उन्हें काफ़ी प्रभावित किया, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख कार्यकर्ता थे नारायण जी, ठीक है। इनको बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया अटल बिहारी वाजपेयी जी को। और अटल जी भारत के प्रधानमंत्री बने सोलह अगस्त उन्नीस सौ सॉरी सोलह अगस्त दो हज़ार अट्ठारह को उनकी मृत्यु हो गई थी। किसकी? अटल बिहारी वाजपेयी जी की, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
अगला क्वेश्चन है कि गुरु गोबिंद सिंह का जीवन परिचय तैयार कर लीजिएगा, भी कभी कभार आ जाता है तो इसके बारे में जान लीजिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गुरु गोबिंद जी का जो जन्म है वो पौष शुक्ल सप्तम, ठीक है, सप्तमी संवत सत्रह सौ तेईस विक्रमी तदनुसार बाईस दिसंबर सोलह सौ छाछठ या फिर सड़सठ, ठीक है, सोलह सौ छाछठ और सड़सठ के करीब इनका जन्म हुआ था, ठीक है। और वो जो थे सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे। वे गुरु तेग बहादुर के बलिदान के उपरांत 11 नवंबर 1675 को दसवें गुरु बने। आप एक महान योद्धा, चिंतक, कवि, भक्त एवं आध्यात्मिक नेता थे। कौन? गुरु गोबिंद सिंह जी, ठीक है। सन 1999 में बैसाखी के दिन उन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की, जो सिखों के इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण देन माना गया, ठीक है। और गोविंद सिंह ने पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब को पूरा किया तथा उन्हें गुरु रूप में प्रतिष्ठित किया प्रतिष्ठित किया और बचित्तर नाटक उनकी आत्मकथा है। यही उनके जीवन के विषय में जानकारी का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है, जिसमें उनके जीवन शैली के बारे में बताया गया है। और यह दसम ग्रंथ का एक भाग है। दसम ग्रंथ गुरु गोबिंद सिंह की कृतियों के संकलन का नाम यहाँ पर प्रस्तुत है, जो कि आपको पढ़ लेना है, ठीक है। जाप साहिब, अकाल स्तुति, ठीक है, बचित्तर नाटक, चंडी दीवार, ज्ञान पर बोध, इसके बारे में आपको यहाँ पर पढ़ लेना, ठीक है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि कम से कम अगर आपको इन सभी क्वेश्चन का आंसर अच्छे से समझना है तो कम से कम दो से तीन बार वीडियो ज़रूर देखिए, तभी आपके दिमाग में और आपके माइंड में चढ़ेगा। अदरवाइज़ एक बार वीडियो देखने से या फिर एक बार एक ही क्वेश्चन तैयार करने से, दो क्वेश्चन तैयार करने से कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। दो तीन बार पढ़ेंगे, समझेंगे तभी आएगा, ठीक है। क्योंकि एक ही बार के पढ़ने से आ जाता तो जो एक साल का छः महीने में पेपर होते हैं वो हर एक महीने पे पेपर आप लोग के लिए एक महीने का कोर्स कर दिया जाता है कि बी आप लोग तीन ही महीने में कंप्लीट कर दें, ठीक है। एक महीने में फर्स्ट ईयर की परीक्षा दीजिए, दूसरे महीने में सेकेंड ईयर की दीजिए, तीसरे महीने में थर्ड ईयर की दीजिए, कुल मिला के तीन महीने में बी ए समाप्त। तो तैयारी करनी पड़ती है, तैयारी में बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, उनके बारे में जानकारी लेनी होती है, कौन से आएँगे कौन से नहीं आएँगे, ठीक है। तो आप लोगों को ये सब तैयार करना पड़ेगा, तभी आप लोगों की अच्छी तैयारी हो पाएगी। जितना भी हो सकेगा हम आप लोगों के लिए करेंगे। बाकी क्वेश्चन आंसर की pdf भी आपको हम दे देंगे, तो आप अपने अनुसार भी तैयारी कर सकते हैं। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।